एक और बड़ी खबर का रुख करते हैं। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार का आखिरी दौर है और ऐसे में बीजेपी चुनाव प्रचार में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहेगी। बीजेपी ने कमलनाथ के किले छिंदवाड़ा को भेजने की पूरी तैयारी कर ली है। छिंदवाड़ा में आज बीजेपी के दिग्गजों ने डेरा डाला हुआ है। केंद्रीय गृहमंत्री Amit Shah आज छिंदवाड़ा पहुंच रहे हैं, जहां बीजेपी प्रत्याशी के लिए चुनाव प्रचार करेंगे और फवारा चौक से बड़ी माता मंदिर छोटी बाजार तक रोड शो करेंगे। रोड शो में सीएम मोहन यादव, वीडी शर्मा, कैलाश विजयवर्गीय, प्रहलाद पटेल समेत कई दिग्गज शामिल होंगे। जी मीडिया संवाददाता अजय दुबे लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अजय, ये ताबूत में आखिरी कील ठोकने जैसा होगा, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया था, क्योंकि छिंदवाड़ा वो लोकसभा सीट बन गई है जो नाक का सवाल है बीजेपी के लिए और हर हाल में छिंदवाड़ा जीतना है। यही वजह है कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah भी पहुंच रहे हैं आज।
बिल्कुल, मध्य प्रदेश की सबसे चर्चित सीट अगर कोई है तो वो छिंदवाड़ा, क्योंकि लंबे समय से कांग्रेस के कब्जे में है। आठ से नौ बार वहां से कमलनाथ जीत कर आते हैं, उसके बाद उनके बेटे नकुलनाथ, और दूसरी बार इस बार लोकसभा के प्रत्याशी के तौर पर चुनावी मैदान में नकुलनाथ हैं। और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी उनतीसवीं सीट महाकौशल का छिंदवाड़ा जीतना चाहती है। यही वजह है कि तमाम भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक, दिग्गज नेता जो है छिंदवाड़ा के दौरे कर रहे हैं, क्योंकि चाहे वो जेपी नड्डा हो, चाहे गृहमंत्री Amit Shah हो, और चुनाव प्रचार प्रसार थमने से ठीक एक दिन पहले Amit Shah का दौरा बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। इसलिए भी क्योंकि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी से तमाम नेता और मुख्यमंत्री खुद डॉक्टर मोहन यादव कई बार वहां पे रात बिता चुके हैं और आज रोड शो के जरिए जनता को साधने की कोशिश करेंगे।
जी
सरकार की जन कल्याणकारी योजनाएं और उसके साथ साथ प्रधानमंत्री मोदी का विजन जनता को बताएंगे कि किस तरह से प्रधानमंत्री मोदी लोगों के जीवन में बदलाव ला रहे हैं।
बिल्कुल
तमाम चीजों को लेकर, चाहे वो तीन सौ सत्तर हो, चाहे राम मंदिर का मुद्दा हो, उसका जिक्र करेंगे तो जनता को साधने की कोशिश।
ठीक है, वो तमाम ऐसे मुद्दे होंगे जो उपलब्धियां हैं भारतीय जनता पार्टी की, उनको छिंदवाड़ा की जनता को बताया जाएगा।